सुनाक्षी सिन्धा और जहिर इक्वाल शादी के बंधन में बंदने वाले हैं। दोनों के परिवार वालों ने इसके लिए मंचूरी भी दे दे हैं। हालाकि सुनाक्षी को अपने परिवार वालों को मनाने के लिए थोड़ा समय लगया। क्योंकि सुनाक्षी सिन्धा और जहेर इकवाल का धर्म अलग-अलग है। इसलिए बीच में ऐसे कयास लगाये जा रहे थे कि सत्रूधन सिन्धा के परिवार और उनकी बीटी के बीच कुछ सही नहीं चल रहा है। हाला कि कुछ समय के बाद कुछ सत्रूधन सिन्धा ने इस खबरों पर लगा दिया और विस्तो को मन्सूर दिया। अब इसी बीच यह खबर सामने आ रहे है कि क्या सुनाक्षी सिन्धा शादी के बाद अपना धर्म परिवर्तन कर लेगी। इस मामले को लेक सुनाक्षी सिन्धा ने ससुर इकपाल रदनशी से चुप्पी तोड़ दिया है। सत्रूधन सिन्हा ने समधी और सुनाक्षी शिन्धा के होने वाले सुसूर इकबाल रतनसी ने एक्ट्रिस की हिंदू धर्म को छोड़ इसलाम धर्म अपनाने वाली खबरों को चुप्पी तोड़ी उन्होंने बताया कि क्या सच में सुनाक्षी धर्म बदल रही है या नहीं आये जानते हैं पूरी खबर इकबाल रतनसी ने इन खबरों को भारिश करते वे कहा कि ये बाल पक्की है कि वो अपना धर्म परिवर्तन नहीं कर रही है दोनों का मिलन दिलों का मिलन है इसमें धर्म की कोई भुमिका नहीं है इकपाल रतनसी ने आगे कहा मैं मानवता पर यकीन करता हूँ हिंदु लोग भुर्मान को भुर्मान कहते हैं और मुसल्मान अल्ला कहते हैं लेकिन आखिरका हम सभी इंसान हैं मेरा आशिर्वाइज जहीर और सुनाक्षी के साथ है। बहराल इन सवालों पर ब्रेक तो लग गया है। लेकिन देखना है कि शादी के बाद क्या सुनाक्षी सिन्हा अपना धर्द परिवर्दन करती है या नहीं।